Hello my dear students, Magnet Brains के हिंदी चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं हूं आपकी इंग्लिश टीचर प्राची वर्मा और अब हम हमारी यूनिट 8 के चैप्टर के आखिरी पड़ाव पर आ गए हैं, जो कि है short monsoon diary के NCERT Solutions. तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं हमारे कॉम्प्रिहेंशन चेक, जो कि चैप्टर के बीच बीच में हमसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो पहला है पेज नंबर 111 का, Why is the author not able to see Biju? अब हमारे ऑथर बिज्जू की आवाज़ सुन पा रहे थे, वो चिल्ला रहा था, उसके पैरों की धम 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 आवाज़ सुन पा रहे थे, लेकिन वो उसे देख नहीं पा रहे थे। तो क्यों? The author could not see Biju because of the mist that concealed the hills. He could only hear his voice but could not see him. ठीक है, तो पहले तो हम, हम आंसर कैसे लिखते हैं, जब भी हमसे कोई ऐसा आंसर, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऐसा क्यों हुआ, है ना, तो ऐसा क्यों हुआ, तो हम ऐसा बोलेंगे ऐसा इसलिए हुआ। Why is the author not able to see Biju? The author was not able to see Biju because, ऐसा इसीलिए हुआ क्योंकि of the mist that concealed the hills, उस धुंध की वजह से जिसने पहाड़ को घेर रखा था। He could only hear his voice but could not see him, वो सिर्फ उसकी आवाज़ सुन पा रहे थे, उसे देख नहीं पा रहे थे। तो आंसर को पूरा लिखने का तरीका यही होता है कि हम थोड़ा सा हिस्सा क्वेश्चन में से उठा लें, आगे because या जो भी आपको जिस प्रकार से उसका जवाब देना है वो लगाएं और उसके बाद अपना जवाब लिखें। हम सीधा अगर इतना लिख देंगे, जैसे आप किसी से पूछें कि आपका नाम क्या है और आप सीधा बस अपना नाम बता दें तो वो अच्छा नहीं लगेगा। आप कहेंगे कि मेरा नाम ये है, तो वो सुनने में कितना ज़्यादा ऐसा लगता है कि हाँ आपने पढ़ा हुआ है इस चीज़ के बारे में, आपको पता है कि जब हम हमारा परिचय देते हैं तो हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो बिल्कुल उसी प्रकार से यहाँ पे जवाब देने का तरीका भी सही और सटीक होना चाहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। What are the two ways in which the hills appear to change when the mist comes up? जब धुंध धीरे-धीरे पहाड़ों पर चढ़ने लग जाती है तो पहाड़ कैसे अलग दिखने लग जाते हैं? When the mist comes up, फिर से हमने वही किया, उठा लिया क्वेश्चन में से इतना हिस्सा। It covers the hills like a blanket, वो उस पहाड़ को पहले तो चादर की तरह ओढ़, ओढ़ा, उड़ा लेती है, ओढ़ नहीं लेती है, वो खुद चादर बन के ढांक लेती है। एंड स्प्रेड्स साइलेंस एवरीवेयर, और सब ओर सन्नाटा छा जाता है। उस धुंध की वजह से पहाड़ पर रहने वाले पशु पक्षी सारे बहुत शांत हो जाते हैं, क्योंकि कोहरे की वजह से किसी को भी कुछ दिखाई नहीं देता है। फिर अगला है पेज 113 पर पहला क्वेश्चन है, When does the monsoon season begin and when does it end? वो शुरू कब हुआ और वो खत्म कब हुआ? How do you prepare to face the monsoon? और हम बारिश के मौसम की शुरुआत जब होती है तो अपने आप को उस मौसम के हिसाब से तैयार कैसे करते हैं?
द मानसून, पहले हम पहले क्वेश्चन का आंसर करेंगे जो कि है कि बारिश कब शुरू हुई मसूरी में। 24 या 25 जून से शुरू हुई थी, उन्होंने डायरी लिखना वहाँ शुरू किया था और 2 अगस्त तक जो थे लोग बहुत परेशान हो गए थे बारिश से, और 31 अगस्त को आखिरी दिन बारिश हुई थी जब उन्होंने कहा था कि वो जो कोबरा लिली है उसके बीज लाल होने लग गए हैं, मतलब बारिश रुकने वाली है। ये डायरी में कब लिखा था? 31 अगस्त को लिखा हुआ था। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है वो हमारा पहले क्वेश्चन का आंसर है। The monsoon season in Mussoorie begins from June 24 और 25 by August 2। The people are fed up with rain. It ends by August 31। अब it, it ends on August 31 क्यों नहीं लिखा है? क्योंकि हर साल बारिश 1 2 3 4 दिन आगे पीछे हो ही जाती है। तो बाय अगस्त 31 का मतलब है कि इस दिन तक खत्म हो चुकी थी। ठीक है, फिर हम आते हैं कि हम कैसे प्रिपेयर करते हैं। Then begins winter rains which end up by late March. और फिर बारिश का मौसम कहाँ का, ठंड की बारिश शुरू होती है जो मार्च में खत्म होती है। We take out our raincoats and umbrellas to face the monsoon. और हम हमारे बरसाती और हमारे छतरी ये सारी चीज़ें निकालते हैं ताकि हम मानसून से, बारिश से बच सकें। तो ये थे हमारे दोनों क्वेश्चन के आंसर कि पहले मानसून कब शुरू और ख़त्म होता है और ठंड की बारिश कब शुरू और ख़त्म होती है। अक्टूबर से मार्च तक ठंड की बारिश चलती है। और वो कहते हैं कि हम हमारी छतरी और हमारी बरसाती निकालते हैं ताकि हम अब बारिश से अपने आप को बचा सकें। अगला क्वेश्चन है, Which hill station does the author describe in diary entry? कौन से हिल स्टेशन की बात कर रहे हैं? तो हम सिर्फ मसूरी नहीं लिखेंगे, वही चीज़ हमने जो अभी सीखी और हम हमेशा से देख रहे हैं, हम क्वेश्चन में से उठाएंगे। The author describes Mussoorie in this diary entry. अपनी इस डायरी एंट्री में ऑथर मसूरी की बात करते हैं, मसूरी के मानसून और मसूरी, मसूरी की ही जो ठंड की बारिश है उसके बारे में वो बात करते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, for how many days does it rain without stopping? What does the author do on these days? कितने दिन तक नॉन स्टॉप अंतहीन बारिश हुई थी? It rains non stop for 8 और 9 डेज, क्योंकि वो कहते हैं कि 8-9 दिन हो चुके हैं कि हमने सूरज की रोशनी ही नहीं देखी है। ठीक है, तो 8 और 9 डेज जो है वो सही जवाब है। The author keeps pacing the room, room को जमा के रूम में ही घूमते रहते हैं। And looking out of the window, looking at the bobbing umbrellas, वो खिड़की के बाहर देखते रहते हैं और जो ऐसे बॉबिंग मतलब उचकते कूदते जो छतरी है, जो छाते हैं लोगों के, उनको देखते रहते हैं। तो ये हो गया हमारे दोनों क्वेश्चन का answer. Where do the snakes and rodents take shelter and why? पहले तो ये कि स्नेक्स और रॉडेंट्स ने कहाँ जाके अपना घर, नया घर बना लिया और उन्होंने नया घर क्यों ढूंढा।
The rodents and snake take shelter in roof, attics and godowns. ये तो सिंपल सी चीज़ है याद करने के लिए कि या तो छतों पर या एटिक में या फिर गोडाउन में जाके वो लोग रहने लग जाते हैं। They do so because their holes are filled with rain water, क्योंकि उनके जो गड्ढे होते हैं उनमें बारिश का पानी भर जाता है, जिस वजह से वो वहाँ रह अब नहीं रह सकते, इसीलिए वो दूसरी जगह ढूंढते हैं उतने उतने वक्त के लिए रहने के लिए। What did the author receive in the mail? उनके पास एक मेल आया था रस्किन बॉन्ड के पास, उसमें उनको क्या मिला था? उनको एक चेक मिला था और वो उस श्रू की वजह से आया हुआ भाग्य उसे मानते हैं, उसका लक मानते हैं कि घर में जो वो छुछुंदर रह रही थी उसकी वजह से ये भाग्य आया है कि उनको पैसे मिले हैं। ठीक है, तो हम इसे कैसे लिखेंगे? The author received a cheque in the mail, he considers it the luck of the shrew. अब है working with the text, comprehension check यहाँ खत्म होता है और हमारी मेन एक्सरसाइजेज शुरू होती हैं पेज नंबर 114 से। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, look carefully at the diary entries for June 24 and 25। 24 और 25 जून की डायरी एंट्री को देखना है, सेकेंड अगस्त और मार्च 23 की भी डायरी को देखना है। Now write down the changes that happens at rain progresses from June to March. और जून से लेकर मार्च तक जाते हुए बारिश में क्या-क्या बदलाव आए थे वो हमें देखना है। तो rains in Mussoorie begin in June and end by March. पहले तो हम ये लिखेंगे कि जून से शुरू होती है और मार्च में खत्म होती है। June 24 is the first day of monsoon mist which covers the hills and spreads silence. 24 जून को वो जो धुंध है वो पहाड़ों को घेरना शुरू करती है और उसको एक ब्लैंकेट की तरह ढक लेती है और पूरी तरह शांति छा जाती है। On second August it rained all night and made sleeping difficult. और सेकेंड अगस्त तक इतनी ज़्यादा ज़ोरदार बारिश होती है कि लोगों का सोना मुश्किल हो जाता है आवाज़ की वजह से। By late March ends winter as well as the rain. और मार्च खत्म होते होते बारिश जो होती है, बारिश के साथ साथ ठंड का मौसम भी पूरी तरीके से खत्म हो जाता है। तो क्या क्या बदलाव आए थे, बाकी बीच में जितनी चीज़ें थी वो बदलाव काहे के थे, पेड़ पौधे, जानवर, लोगों की आदतें, ये सारी चीज़ें बदलती हैं। बारिश में क्या बदलाव था, शुरुआत में धुंध जो थी वो घनी होती गई, अगस्त तक आते आते जो है बारिश बहुत तेज़ होती गई, फिर अगस्त के अंत तक वो ख़त्म हो गई। उसके बाद में ठंड की हल्की बारिश चलती रही जो कि मार्च तक आते आते वो भी ख़त्म हो गई। तो इस प्रकार हमने देखा कि कैसे बारिश आगे बढ़ी। सेकेंड क्वेश्चन है, why did the grandmother ask the children not to kill the chuchundar. अब उस छुछुंदर को मारने के लिए ग्रैंड मदर ने, दादी ने क्यों मना किया? The grandmother told the children not to kill the chuchundar, जैसे हमने यहीं से उठाया पूरा का पूरा, because they brought good luck and money, वो अच्छा भाग्य और पैसा लेकर आती हैं, इसीलिए उन्होंने मना किया कि छुछुंदर को नहीं मारना चाहिए, अगर वो घर में रह रही हैं तो उसको रहने दो। ठीक है, अगला है what signs do we find in nature which show that the monsoon are about to end. हमें प्रकृति में ऐसे क्या बदलाव दिखने लग जाते हैं जिससे हमें ये पता चलता है कि बारिश का मौसम अब अंत होने वाला है, ख़त्म पर आ गया है। By the end of monsoon the greenery is at its peak. जब काफ़ी हरियाली हो जाती है, मतलब बहुत ज़्यादा ही हरियाली दिखने लग जाती है, तो हम ये समझ जाते हैं कि बारिश का मौसम जो है उसने अपना पूरा काम कर दिया है और अब उसके जाने का वक्त आ गया है। उसी के साथ साथ the seeds of cobra lily turn red. जो कोबरा लिली पौधा होता है, जो फूल होता है, उसके जो बीज होते हैं वो अपने असली रंग से बदलकर लाल होने लग जाते हैं और ये एक बहुत ही बड़ा संकेत होता है कि बारिश का मौसम अब खत्म हो गया है। A rainbow is formed in the sky. बादल छट जाते हैं, आसमान खाली हो जाता है और क्योंकि आसमान खाली हो जाता है, सूरज आने लग जाता है, तो हमें इंद्रधनुष बनता हुआ दिख जाता है। तो ये तीन तो थे रीज़न थे। पहला तो कि ग्रीनरी बहुत एकदम चरम सीमा पर आ जाती है, कोबरा लिली की जो सीड्स हैं वो लाल हो जाती हैं और रेनबो बनने लग जाता है। तो ये तीन कारण, तीन हमने चीज़ें बताई जिससे हम ये पहचान सकते हैं कि बारिश जो है वो खत्म हो गई है। अगला है कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसेस। अभी जो सेंटेंस दिए हुए हैं, जो सारे वाक्य दिए हैं, ये चैप्टर में से ही हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम यहाँ पर जो बात करेंगे आपको बिल्कुल वैसा का वैसा उठा के लिख देना है, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए कि आपको किस प्रकार से वाक्य बनाना है। जैसे पहला है Biju is not seen but his voice is heard because. Biju दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन उसकी आवाज़ सुनाई दे रही है क्योंकि पूरे पहाड़ को धुंध ने घेर रखा हुआ है। Because the mountain is covered with the mist of the rainy season. The writer describes the hill station and valley as, वो हिल स्टेशन और वैली को क्या कहता है कि अगर स्वर्ग होता तो ऐसा ही होता है ना। तो यहाँ वही आएगा, a paradise that would have been. The leopard was successful in dash but had to flee when, ठीक है, कब, अब इसके आगे भी जोड़ना है तो the leopard was successful in, वो गाय पे अटैक करने वाला था बिज्जू की, बट हैड टू फ्ली, उसे कब भागना पड़ा, जब बिज्जू की माँ चिल्लाते हुए और उसे कोसते हुए भागती हुई आई। तो अपन कैसे लिखेंगे इसको कि वो पहले तो उसको गाय पर, गाय को पकड़ने में, गाय का शिकार करने में कामयाब हुआ, लेकिन उसे भागना पड़ा जब बिज्जू की माँ आ गई। The minivets are easily noticed, क्योंकि वो रंग बिरंगी होती हैं, क्योंकि वो लाल रंग की होती हैं। हमने ये भी देखा था कि जो फीमेल होती हैं वो येलो कलर की होती हैं, तो हम यहाँ वही लिखेंगे क्योंकि वो रंग बिरंगी होती हैं इसलिए वो पत्तियों में से दिख जाती हैं। It looks like a fashion display on the slopes. जब इतने सारे प्रकार के फूल, हमने ये बात करी थी कि वो जो ढलान है उस पर ऐसा लगता है जैसे वो क्यारी बनी हुई है और उसका एक रास्ता बना हुआ है और उसके दोनों तरफ फूल जो है उग रहे हैं। ऐसा लगता है जैसे किसी ने जानबूझकर सजाए हैं, लेकिन वो जानबूझकर नहीं सजाए हैं, वो प्रकृति ने स्वयं सजाए हैं। ठीक है, तो ऐसा लगता है क्यों? क्योंकि इतने सारे फूल खिल रहे होते हैं। During the monsoon season, snakes and rodents are found in roof and attics because monsoon के सीजन में स्नेक और रॉडेंट्स रूफ छतों में या एटिक्स में पाए जाते हैं। क्यों पाए जाते हैं? क्योंकि उनके जो ज़मीन में गड्ढे बने हुए रहते हैं उनमें बारिश का पानी भर जाता है और इसलिए वो वहाँ नहीं रह सकते। तो चलिए इनके आंसर्स अब हम देखते हैं। Biju is not seen but his voice is heard because dense mist covers and hides the hills. फिर हमने यही किया क्या कि डेंस मिस्ट ने जो है हिल्स को कवर करके रखा था, छुपा के रखा हुआ था। उसके बाद है the writer describes the hill station and valley as a paradise that might have been. ये याद रखने की बात है कि ये जो कोटेशन मार्क्स हैं जो हमने ऐसे लगाए हैं कॉमास ऊपर, वो लगाने हैं क्यों? क्योंकि हमने ये ऑथर की कही हुई लाइन एज इट इज़ इस्तेमाल कर ली है, जैसी वो है वैसी की वैसी उठा के आंसर में लिख दी है। The leopard was successful in killing a dog, पहले किलिंग अ डॉग आएगा, फिर है but had to flee when Biju's mother arrived crying curses. जब उसे कोसती हुई बिजू की माँ भगती हुई आई तो उसे भागना पड़ा। उसके बाद है the minivets are easily noticed because of their bright colour, क्योंकि वो रंग बिरंगी होती हैं इसीलिए वो आसानी से नज़र में आ जाती हैं। It looks like a fashion display on the slopes when they are covered by a variety of flowers. इतने सारे फूल उस घाटी पे उगे हुए रहते हैं, सजे हुए रहते हैं, ऐसा लगता है जैसे किसी ने सजावट के लिए लगाए हुए हों। During the monsoon season, snakes and rodents are found in roofs and attics because their holes are flooded with water and these places provide them convenient shelter. क्योंकि उनके जो गड्ढे हैं उनमें पानी भर जाता है और ये सारी जगह उन्हें क्या देती है? कन्वीनियंट शेल्टर, आसान और आरामदायक जगह देती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, although tin roofs are given to springing unaccountable leaks, उनको ठीक बनाने के लिए उसमें काफ़ी सारे लीक्स दिए जाते हैं हमारे टिन की छत पर। There is a feeling of being untouched by and yet in touch with the rain. ये पूरी लाइन जो है चैप्टर से उठा के ली गई है कि ऐसा एहसास होता है कि भले ही हम रेन के सीधे कांटेक्ट में नहीं हैं लेकिन हम फिर भी बारिश का एक हिस्सा हैं। तो इस लाइन के बेसिस पर हमको ये तीन सवालों के जवाब देने हैं। पहला है why has the writer used the word springing.
स्प्रिंगिंग का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि उसे एक स्प्रिंग बनाया हुआ है या उसे वसंत ऋतु की बात कर रहे हैं, उसे एक अच्छा बनाने के लिए कहते हैं। How is the writer untouched by the rain? Untouched कैसे है बारिश से? क्योंकि वो बचे हुए हैं ना, सूखे हैं, उस छत की वजह से वो सूखे हुए हैं और इसलिए वो दूर हैं, तो वो अनटच्ड है। फिर आता है how is the writer in touch with the rain at the same time, कि अगर वो बारिश से अछूते हैं, दूर हैं, तो फिर वो उससे जुड़े हुए कैसे हैं? पहली चीज़ तो बारिश की आवाज़ों की वजह से ऐसा लग रहा है कि बारिश गिर ही रही है हमारे ऊपर। उसके बाद उन लीक्स की वजह से और ज़्यादा एहसास हो रहा है कि हम कहीं ना कहीं बूंदों से तो जुड़े ही हुए हैं। तो इनके जवाब हैं, the springing is used to show suddenness which the water starts leaking. अचानक से जैसे ही बारिश गिरने लग जाती है या लीकेज जो है वो आने लग जाता है अंदर, तो वो स्प्रिंगिंग मतलब एक तरीके से यहाँ पे स्प्रिंग की बात हो रही है कि स्प्रिंग वसंत ऋतु वाली स्प्रिंग नहीं, वो स्प्रिंग होती है ना जो कि हम उसे खींचते हैं वो वापस अपनी जगह पे वापस हो जाती है, तो वो इतनी अचानक से हुई तो उस चीज़ को स्प्रिंगिंग अनअकाउंटेबल लीक्स, मतलब अनअकाउंटेबल का मतलब कि उसका कोई हिसाब नहीं है, और स्प्रिंगिंग मतलब अचानक से होने वाली लीकेज की बात यहाँ पर कर रहे हैं। और क्योंकि वो कमरे के अंदर हैं इसीलिए वो दूर है किससे, बारिश से। He hears the he hears the drumming of rain on the tin roof. उस टिन की छत पर वो बारिश के गिरने की जो ड्रम बजने की आवाज़ सुनते हैं, उसकी वजह से उन्हें लगता है कि बारिश का हिस्सा है वो। He also looks out of the window to see the rain. तो उन्हें ऐसा लगता है कि मैं बारिश से जुड़ा हुआ हूँ, जो बारिश हो रही है मैं उसका एक साथ जो है अनुभव कर रहा हूँ। तो ये हो गए हमारे तीनों सवालों के जवाब। फिर है six question, mention a few things that can happen when there is endless rains for days together. अब अगर बहुत दिन तक बारिश होती रहे, बिना रुके बारिश होती रहे, तो ऐसी कुछ चीज़ें बताइए जो होती हैं, जो होना बहुत आम बात होती है। A long spell of rain makes life miserable. सबसे ज़रूरी बात है, ये तो मैं खुद भी मानती हूँ, अगर ये आंसर यहाँ नहीं भी लिखा होता तो भी मैं यही कहती कि बारिश अगर बहुत दिन तक चलती रहे तो लाइफ मिजरेबल हो जाती है, मुश्किल हो जाती है। क्योंकि सबसे पहली चीज़ तो हम बाहर नहीं जा पाते हैं, घूमने के लिए नहीं, सामान की उपलब्धि के लिए भी हम बाहर नहीं जा पाते हैं। दूसरी चीज़ ये होती है कि हाँ, हम घूमने भी ज़्यादा नहीं जा पाते हैं क्योंकि बारिश बहुत तेज़ होती रहती है, चीज़ों की उपलब्धि नहीं होती है, कपड़े नहीं सूखते हैं, है ना, ठंड लगने लग जाती है। सबसे पहले तो यही लिखा हुआ है कि one is closed up in his room, हम अपने कमरे में सीमित रह जाते हैं। Everything becomes damp and soggy, सब कुछ नम और उमस से भरा हुआ हो जाता है, बहुत ज़्यादा उमस होने लग जाती है क्योंकि गर्म गर्मी नहीं होती, ठंडी नहीं होती, बस बारिश बारिश होती रहती है और अपने शरीर में हमको चिपचिपाहट महसूस होने लग जाती है।
Rodent, snakes and insects enter the house for shelter. और जितने भी जानवर जो हैं, जो अपने घरों में बिल बना के रहते हैं या जंगलों में रहते हैं, उनको चाहिए रहती है छाया, उनको ऊपर शेल्टर चाहिए रहता है, छत चाहिए रहता है, तो वो हमारे घरों में घुसने लग जाते हैं, है ना। जब भी आपने देखा होगा आपके घर के आसपास रोड पर, सड़कों पर जो है पानी भरने लग जाता है, तो आसपास आपने जिस सांप को कभी देखा भी नहीं होता होगा वो बाहर निकल के आ जाता है, क्या पता कितने सालों से रह रहा होगा। क्यों? क्योंकि वो वहाँ रह रहा था अच्छे शांतिपूर्वक, उसको कोई दिक्कत परेशानी नहीं थी। लेकिन क्या हुआ, यहाँ पर जैसी ही बारिश हुई तो उसके घर के अंदर तो पानी भर गया, तो अब वो बेचारा कहाँ जाएगा? तो वो कहीं तो जाएगा जहाँ वो सूखे में रह सके। तो इसीलिए ये सारे जो जानवर और इंसेक्ट्स होते हैं ये बाहर निकल कर आते हैं और शेल्टर ढूंढते हैं। शेल्टर के लिए इनको हमारा घर दिखता है और ये हमारे घरों में घुसने लग जाते हैं। तो ये तीन चीज़ें हमने बताई। पहली कि हम घर के अंदर सीमित रह जाते हैं, फिर सब कुछ उमस से भरा हुआ और नम होने लग जाता है, और तीसरी चीज़ कि अलग-अलग प्रकार के जानवर, रॉडेंट्स, स्नेक, इंसेक्ट, ये सब जो है ये हमारे घरों में घुसने लग जाते हैं। फिर आता है question number seven, what is the significance of cobra lily in the relation to the monsoon season? उसकी शुरुआत में और उसके एंड में, बिगिनिंग में और एंड में कोबरा लिली क्या रोल प्ले करता है शुरुआत में और अंत में। At first cobra lily appears with arrival of the monsoon. सबसे पहले तो हम कोबरा लिली को देखते ही तब हैं जब बारिश का मौसम शुरू होता है, तो कोबरा लिली खिलना शुरू होता है। तो ये हो गई बिगिनिंग की बात। When the cobra seeds begin to turn red, जब उसके बीज लाल रंग के होने लग जाते हैं, it indicates the rains are coming to an end. उससे हमें ये पता चल जाता है कि उसके जो बीज जब लाल होते हैं तो बारिश का मौसम अब ख़त्म होने वाला है। तो शुरुआत में भी कोबरा लिली संकेत देता है और एंड में भी वो संकेत देता है। शुरुआत में वो स्वयं आगे संकेत देता है और अंत में उसके बीज ये संकेत दे देते हैं कि अब बारिश खत्म होने वाली है। अब आते हैं हम सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग पार्ट पे, सबसे ज़्यादा मज़ेदार हिस्से पे, जो कि है working with the language, page number 114 पर। ये है हमारी ग्रामर एक्सरसाइजेस। तो चलिए देखते हैं। Here are some words that are associated with the monsoon. यहाँ कुछ शब्द लिखे हुए हैं जो बारिश के मौसम से जुड़े हुए हैं। Add as many words as you can to this list. Can you find words for these in your own languages? आप अपनी जो भाषा आप इस्तेमाल करते हैं उसमें क्या आप पढ़ सकते हैं, उसमें आप ऐसे शब्द ढूंढ के ला सकते हैं जो मानसून या बारिश के सीज़न से जुड़े हुए हैं। तो सबसे पहले तो हम इन शब्दों को देख लेते हैं। डाउन पोर का मतलब होता है बारिश होना, बौछार जिसको हम कहते हैं, डाउन पोर है ना, नीचे गिरना। फ्लड्स यानी कि बाढ़, इतना ज़्यादा पानी भर जाना, कई बार तो घरों के सामने ही बहुत बहुत पानी भर जाता है कि घर के अंदर तक आने लग जाता है। मिस्ट तो धुंध या कोहरा जिसको हम कहते हैं।
क्लाउडी, बहुत ज़्यादा ही बादल रहते हैं, धूप नहीं आती है, सूरज की शक्ल नहीं देखने मिलती है। पावर कट्स, सबसे ज़्यादा दिक्कत वाली चीज़ होती है यहाँ पे पावर कट्स, क्योंकि जैसे ही बारिश होती है तो इलेक्ट्रिक शॉर्ट सर्किट के चांसेस बढ़ जाते हैं, तो जो बिजली विभाग वाले हैं वो बिजली काट देते हैं। और ये सबसे ज़्यादा, ये भी उसमें आंसर में जोड़ना चाहिए था कि अगर लगातार बारिश होने लग जाती है तो हमारा जीवन कैसे दुखी और बोरिंग हो जाता है, क्योंकि घर पे लाइट चली जाती है तो टीवी भी नहीं देख सकते, फ़ोन भी नहीं चला सकते, सिर्फ क्या मिलता है, लूडो खेल सकते हैं, और वो भी फ़ोन वाला नहीं, वो जो पुराना बोर्ड वाला लूडो था, सिर्फ वही खेलने के चांस बचते हैं। फिर कोल्ड, ठंड भी हो जाती है, बहुत ज़्यादा ठंड नहीं होती है, ठंडी के मौसम जितनी सर्दी नहीं लगती है, लेकिन मौसम ठंडा हो जाता है। और अम्ब्रेला, छतरी तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है, एक बार के लिए आपके पास बरसाती हो ना हो, छतरी सबके घर में होती ही है। तो हम जवाब में क्या लिखेंगे, सबसे पहले तो बारिश, रेन, पानी, कोहरा, बरसाती यानी रेन कोट्स, बिजली कड़कती है, ये तो हमने ध्यान ही नहीं दिया था, डैम्पनेस, नम हो जाता है सब कुछ, और लेक्स, पानी जो है हमारे तालाबों में भर ज़्यादा बढ़ जाता है, उसका जो लेवल है वो ऊपर आ जाता है। हमारे लैंग्वेज में हम कैसे शब्द ढूंढ सकते हैं, बौछार, वही डाउन पोर को हम बौछार कहते हैं, बूंदाबांदी भी कहते हैं। जब हल्की फुल्की बारिश होती है, बहुत तेज़ बारिश नहीं होती, तो हम क्या कहते हैं, बूंदाबांदी हुई है। फिर धुंध, धुंध होती है, वही कोहरा होता है। शीत, शीत होती है हमारे शरीर पे जो होती है, लाल लाल दाने आने लग जाते हैं ठंड की वजह से, और हमें उस पर खुजली भी चलती है, उसे हम शीत कहते हैं। एकदम से ठंड लग जाती है, उसे हम शीत कहते हैं। छतरी, बरसाती और आंधी। आंधी भी बहुत प्रॉब्लम की बात होती है, मम्मी सबसे ज़्यादा आंधी पे गुस्सा करती हैं, क्योंकि हम लाइट नहीं रहती है तो हम खिड़की दरवाजे खोल कर रखते हैं ताकि हमको गर्मी ना लगे, और आंधी आती है तो सारा पानी, धूल, कचरा सब घर के अंदर घुस जाता है, तो आंधी तो हम भूल के भी नहीं भुला सकते। तो ये कुछ शब्द हैं जो हम बारिश से जोड़ सकते हैं, बारिश के मौसम से जोड़ सकते हैं। ये पहले हमने इंग्लिश में लिखे जो हमारे आंसर के लिए चाहिए थे, और फिर उन्होंने हमसे हमारी ही भाषा में ढूंढने के लिए कहे तो हमने उनको भी यहाँ पर लिख लिया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब इन सेंटेंसेस को पढ़ना है। दो सेंटेंस है। Biju wandered into the garden in the evening. ठीक है, तो हमें क्या वॉन्डर्ड पे ध्यान देना है पहले तो, कि बिजू जो है शाम को गार्डन में घूम रहा था। वॉन्डर्ड का मतलब ये हो जाता है जब वॉन्डर असली वर्ड है, ठीक है, उसके हमने लगा दिया है ईडी, मतलब वो पास्ट में चला गया है, तो इसलिए हमने हिंदी में जब वो सेंटेंस बनाया तो हमने था का इस्तेमाल किया। The trees were ringing with bird song. तो रिंगिंग का मतलब तो ये होता है कि रिंग हो रहा है, आईएनजी का मतलब होता है कि कोई काम चल रहा है, लेकिन जब हम बोल रहे हैं वर रिंगिंग, मतलब इसमें अगर वर भी आ रहा है तो वो भी था की ही बात हो जाती है, तो ये भी पास्ट की बात है, क्योंकि प्रेजेंट टेंस का तो यहाँ पर आर होना चाहिए था, लेकिन यहाँ वर का इस्तेमाल किया गया है। हैं दोनों पास्ट के, लेकिन दोनों के मतलब में अंतर है। क्यों? क्योंकि बिज्जू का क्या काम था, बिज्जू यहाँ पर जो काम कर रहा था वो पास्ट में हो चुका था, Biju wandered into the garden in the evening, कि वो शाम को गार्डन में घूम रहा था। The trees were ringing with bird song, ठीक है। अब उसने घूमा था और वर रिंगिंग का मतलब है कि बर्ड सॉन्ग के साथ पेड़ भी हिल रहे थे, झूल रहे थे, है ना, आवाज़ कर रहे थे या जो भी है यहाँ पर वो बात ये कह रहे हैं कि उस वक्त पास्ट में, भूतकाल में वो काम हो रहा था, कंटिन्यू हो रहा था और ये काम हो चुका था। जब भी पास्ट टेंस के साथ आईएनजी लगता है तो उसका मतलब ये होता है कि वो काम कंटिन्यू हो रहा था लेकिन वो पास्ट में हो रहा था, और जब ईडी लग जाता है मतलब वो काम पास्ट में हो चुका है, पास्ट में होके खत्म हो चुका है। तो हमने दो टाइप के टेंसेस देखे हैं, एक तो सिंपल पास्ट होता है, सिंपल पास्ट, ठीक है, और एक होता है पास्ट कंटिन्यूअस। तो सिंपल पास्ट है वॉन्डर्ड और पास्ट कंटिन्यूअस है वर रिंगिंग। क्यों? क्योंकि वो पास्ट की बात है जिसमें कोई काम कंटिन्यू हो रहा था, ठीक है। तो ये दोनों का अंतर है इसमें। The verb wander tells us what Biju did that evening. उस शाम को बिजू ने क्या काम किया? वॉन्डर करने का काम किया। But the verb was ringing tells us that what was happening continually at the same time in the past. और उस समय पास्ट में कोई काम कंटिन्यूली हो रहा था, हो ही रहा था लगातार, जैसे कि birds were chirping in the tree. तो यहाँ पर were chirping in the tree, पेड़ों पर वो कर रहे थे, मतलब वो काम पास्ट में चल रहा था। उसका खत्म कब हुआ वो नहीं पता, पर वो चल रहा था पास्ट में। यहाँ पे पता चल रहा है कि वो होके खत्म हो चुका है। यही अंतर है इन दोनों में। आईएनजी और ईडी के अलावा ये अंतर है कि उसके अर्थ में हमें पता चलता है कि अगर वो सिंपल पास्ट है तो वो हो गया है, और अगर वो पास्ट कंटिन्यूअस है तो वो पास्ट में भी हो रहा था। They tell us about something that happened in the past. They also tell us about other things that happened continually at the same time in the past. और उस वक्त पास्ट में कोई चीज़ लगातार हो रही थी वो भी पता चलती है, और ये भी पता चलता है कि कुछ पास्ट में हो रहा था। तो ये है हमारे दो सेंटेंसेस का अंतर। अब हमें ये जो क्वेश्चन है पहला, उसमें हमको क्या करना है, ये वर्ड दिया हुआ है, ये हमारा वर्ब है और इसको हमें सही इसका तरीका इस्तेमाल करना है, सही फॉर्म इस्तेमाल करना है जो इस सिचुएशन पर फिट बैठे। तो we get out of the bus, the bell ring and everyone rush to the class, कि हम स्कूल बस से उतरे, बेल बज रही थी और सब क्लास की ओर भाग रहे थे, ठीक है। तो यही अर्थ हुआ इसका। ऐसा तो है नहीं कि हम स्कूल बस से उतरे, बल बेल बजी और सब क्लास की तरफ भागने लगे, है ना। तो यहाँ पे वो अर्थ तो आ नहीं रहा। अर्थ क्या बनेगा यहाँ पे कि हम स्कूल बस से जैसे ही उतरे, द बेल वॉज रिंगिंग, तब बेल बज रही थी और बच्चे क्लास की ओर भाग रहे थे। We got out of the school bus, ये एक ऐसी बात बता रहे हैं जैसे मम्मी ने पूछा कि आज आज लेट तो नहीं हो गए थे आप स्कूल जाने में, स्कूल पहुंचने में, तो आप घर आके मम्मी को क्या बताओगे, मम्मी हम बस से उतरे और बेल बज रही थी और सब क्लास की तरफ भाग रहे थे। आप यही बोलोगे, ठीक है, कि क्या पहले तो हम बस से उतरे, वो काम खत्म हो गया, लेकिन जब हम स्कूल के अंदर पहुंचे बस से उतर के, तब क्या चल रहा था स्कूल में उस वक्त, बेल बज रही थी, बच्चे क्लास की ओर भाग रहे थे, तो वो काम कंटिन्यू में हो रहा था, बस से उतरने का काम हो चुका था। तो गेट का सीधा गॉट हो जाएगा। We got out of the school bus, the bell was ringing and everyone was rushing to the class, ठीक है। वॉज रशिंग और वॉज रिंगिंग, क्योंकि वो जब हो रहा था वो पास्ट में था, ठीक है, और उस वक्त जब की बात बताई जा रही है वो चीज़ लगातार में चल रही थी। अगला क्वेश्चन है द ट्रैफिक स्टॉप। अब वो ये भी वही बात हो रही है कि कोई काम पहले हो रहा था, अब वो लगातार हो रहा था या होके ख़त्म हो गया है, वो हमें आगे पूरे सेंटेंस की सिचुएशन को समझने में पता चलेगा। Some people sit on the road and they shout slogans. Traffic रुक गया, ठीक है, लोग रोड पर बैठकर नारे लगाने लगे या स्लोगन चिल्लाने लगे, ठीक है। तो ये क्या बोलेंगे, चिल्ला रहे थे। ट्रैफिक पहले रुका, क्योंकि अगर ट्रैफिक नहीं रुकता तो ये काम तो होता नहीं, तो ट्रैफिक रुक गया, वो काम खत्म हो गया। ये नहीं कि ट्रैफिक रुक रहा था, हम ये तो बता ही नहीं रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे धरने की बात हो रही है, कोई आंदोलन चल रहा है, तो ट्रैफिक तो रुकेगा ही। तो पहले हम कहेंगे तो ट्रैफिक स्टॉप्ड, तो पहले स्टॉप का सीधा सिंपल पास चला गया स्टॉप्ड। फिर some people were sitting on the road, वो तब वहां बैठे हुए थे, and they were shouting slogans, वो स्लोगन्स चिल्ला रहे थे, वो काम कंटिन्यू हो रहा था, वो काम चल रहा था। तो ये तो बहुत आसान सी तरीके से हमको समझ में आ चुका है कि हम पहले वो चीज़ बताएंगे जो होकर ख़त्म हो गई है, उसके बाद बताएंगे कि उसके बाद क्या चीज़ चल रही थी, ठीक है। अगला है I wear my raincoat, it rain and people get wet. मैंने अपना रेनकोट पहना, अब पहन रहा था तो लिखा नहीं है, है ना, तो मैंने अपना रेनकोट पहना, बाहर बारिश हो रही थी और लोग भीग रहे थे। I wore my raincoat, it was raining. पहले वियर का सीधा वोर हो जाएगा, रेन का वॉज रेनिंग हो जाएगा और गेट का वर गेटिंग हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बारिश हो रही थी और लोग भीग रहे थे, लेकिन मैंने अपना रेनकोट पहन लिया था। I wore my raincoat, it was raining and people were getting wet. तो जब आप किसी सेंटेंस को पढ़ते हैं तो भले ही आपको ये नहीं पता कि वो व्यक्ति वो व्यक्ति शायद से बोलने में गलत कह रहा हो कुछ, कोई व्यक्ति अगर उल्टा सीधा वाक्य बना रहा है, इन सब चीज़ों को समझने का तरीका इसलिए बता रहे हैं कि अगर कोई व्यक्ति आपसे कहता है, कुछ टूटी फूटी अंग्रेज़ी में कहता है, तो आपको ये तो समझ में आ जाता है कि वो कहना क्या चाह रहा है। उसकी ग्रामर गलत हो सकती है, उसका टेंस गलत हो सकता है, या फिर उसके शब्द का प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकता है, लेकिन उसका अर्थ समझना मुश्किल नहीं होता है। जैसे कि अगर वो कहते हैं शी, उसने फिल्म देखी, उसने वो अपने दोस्तों को बताई जो कि सुन रहे थे, जिन्होंने सुना। अब वो क्या कहना चाह रही है, अगर हम सारे शब्दों को एक ही टेंस में रखेंगे तो ही सेंटेंस बन पाएगा। ऐसा तो है नहीं कि एक ही सेंटेंस में आपने सब कुछ जोड़ लिया है कि आप कल की बात भी कर रहे हैं, आज की बात भी कर रहे हैं और बाद की बात भी कर रहे हैं, और वो एक ही काम है जो हुए ही जा रहा है, कल भी हो रहा था, आज भी हो रहा था, ये भी हो रहा था। तो ऐसा नहीं होगा, है ना। आज कल परसों में जो है आप अगर किसी टेंस का इस्तेमाल करते हैं तो वो एक ही क्रिया कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अलग-अलग काम हो रहे हैं जिसको आप एक टेंस में एक ही तरीके से नहीं समझा सकते हैं। जैसे कि उसने फिल्म, वो क्या कर रही थी, वो अपने दोस्तों को नरेट कर रही थी, अपने दोस्तों को सुना रही थी और उसके दोस्त सुन रहे थे। तो आपको ये देखने की ज़रूरत है कि ये जो एक्शन है वो किस ऑर्डर में हो रहे होंगे, कि वो तब सुनाएगी ना मूवी जब उसने देखी होगी, तो मूवी उसने देख के ख़त्म कर चुकी है, इसलिए वो सी का सौ हो जाएगा कि उसने देख लिया है, वो काम हो चुका है। फिर वो सुना रही थी और उसके दोस्त सुन रहे थे। ऐसा तो है नहीं कि वो सुना के ख़त्म कर देगी उसके बाद उसके दोस्त सुनेंगे, नहीं, वो सुनाती जाएगी और वो साथ ही साथ सुनेंगे ना। तो she was narrating, वो सुना रही थी, it to her friends who were listening carefully, were listening carefully, वो सुना रही थी और वो सारे सुन रहे थे। तो हमें उस सेंटेंस को देखकर, उस वाक्य को देखकर पहले उसका अर्थ समझने की कोशिश करना है। उसके बाद में ये देखना है कि जो एक्शन उसमें हो रहे हैं, जो क्रिया उस सेंटेंस में चल रही है, उसका ऑर्डर सही क्या है। जैसे वहाँ हमने देखा कि बारिश हो रही थी और लोग भीग रहे थे, तो अगर ये बात होती, ये वाला सेंटेंस पहले होता कि बारिश हो रही थी और लोग भीग रहे थे, इसीलिए मैंने अपना रेनकोट पहन लिया, तो ये सेंटेंस पहले लिखा होता और आई वियर माई रेनकोट वाला बाद में लिखा होता तो उसका अर्थ बदल जाता। लेकिन वो क्या बता रहे हैं कि मैंने अपना रेनकोट पहना क्योंकि बारिश हो रही थी और लोग भीग रहे थे। तो पहले उन्होंने अपना काम किया, उसके बाद उन्होंने बताया कि इसीलिए क्योंकि बारिश हो रही थी और लोग भीग रहे थे। तो आपको उन क्रियाओं का एक सही ऑर्डर जानना समझना ज़रूरी है कि वो क्रिया किस ऑर्डर में हो रही है। उसके बाद आप ये बता सकते हैं कि कौन सा कार्य उसमें से होकर ख़त्म हो चुका है और कौन सा कार्य जो है वो पास्ट में भी हो रहा था। जैसे हम अगले सेंटेंस पे जाते हैं, we go to the exhibition, some people buy clothes while other play games. तो हम एग्जीबिशन गए, उसके बाद में वो बता रहे हैं कि एग्जीबिशन में क्या चल रहा था। तो एग्जीबिशन में चले गए ना, अब ये तो नहीं हम या हम ये बात तो वो कर ही नहीं रहे हैं कि हम जाकर वापस आ गए। एग्जीबिशन में जाने का काम हो गया, अब वो वहाँ पर घूम रहे हैं। घूमते हुए उन्होंने ये चीज़ पर ध्यान दिया कि कुछ लोग वहाँ पे कपड़े खरीद रहे थे और कुछ वहाँ पर गेम्स खेल रहे थे। तो क्या बता रहे हैं वहाँ पर, आप हिंदी में देखिए वो क्या बोल रहे हैं, वो कर रहे थे, कपड़े खरीद रहे थे और गेम खेल रहे थे। तो ये जो खेल रहे थे वाली बात है, मतलब वो पास्ट की एक कहानी बता रहे हैं जब ये काम हो रहा था। तो we went to the exhibition, go यहाँ पर वेंट हो जाएगा और some people were buying clothes while others were playing games. तो क्या हो गया, वो काम वर प्लेइंग वर बाइंग, मतलब कि वो कंटिन्यूस में चला गया और जो काम होकर खत्म हो चुका था वो सीधा का सीधा सिंपल पास्ट बन गया। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई है कि आप कैसे सिंपल पास्ट और पास्ट कंटिन्यूस को अलग-अलग लिख सकते हैं। The class is quiet, some children read books and the other draw. कुछ क्लास शांत थी, कुछ बच्चे बुक्स पढ़ रहे थे और कुछ बच्चे ड्राइंग कर रहे थे। तो क्लास तो शांत थी पहले से ही, ऐसा तो है नहीं कि क्लास बहुत देर तक शांत रही। वो ये बता रहे हैं कि क्लास शांत थी, उन्होंने ये बात बता दी, और कुछ बच्चे बुक्स रीड कर रहे थे और कुछ बच्चे ड्राइंग कर रहे थे। जैसे मॉनिटर ने जाके बताया मैम को स्टाफ रूम में कि मैम क्लास तो शांत थी और बच्चे जो थे वो बुक्स रीड कर रहे थे और ड्राइंग कर रहे थे कुछ बच्चे। तो the class was quiet is सीधे सीधे वॉज हो जाएगा और रीडिंग बुक्स हो जाएगा वर रीडिंग बुक्स और ड्रॉ का हो जाएगा वर ड्राइंग। तो ये हो गया, समझ में आ गया कि इज जो है वो सिंपल पास्ट से वॉज में चले जाएगा और रीड और ड्रॉ जो है वो पास्ट कंटिन्यूस होने की वजह से वर रीडिंग और वर ड्राइंग बन जाएगा।
अब आता है अगला question. Here are some words from the lesson which describe different kinds of sound. ये सारे साउंड वर्ड्स हैं। ड्रम, ड्रम तो पता ही है, ड्रम बजाने की आवाज़। तो बात ये नहीं है कि वो सिर्फ ड्रम बजाने की ही आवाज़ होती है, उस प्रकार की कोई भी आवाज़ होती है उसको हम ड्रमिंग ही कहते हैं। स्विश यानी कि एकदम आवाज़ से ही समझ में आ रहा है, एकदम स्विश करके जो आवाज़ होती है ना, पानी की एकदम से बहने की आवाज़ आती है, उसे हम स्विश कहते हैं। टिंकल, टिंकल यूज़ किया गया था वो चैप्टर में, कब इस्तेमाल किया गया था, वो गाय की घंटी की आवाज़ के लिए, तो वो टिंकल वो हो गया। कौ हो गया, काव काव करने वाली चीज़ हो गई, जो हमने कौ मतलब चिल्लाने की आवाज़ हो गई। और ड्रिप यानी कि वही बूंदों के गिरने की या, अ, रिसने की जो आवाज़ एक होती है, रिसना यानी कि जैसे अगर कोई चीज़ लीक कर रही है तो उसमें से हल्का हल्का बूंद बूंद पानी गिरता जाएगा, उसे हम कहते हैं ड्रिपिंग वाटर, है ना, बूंद बूंद पानी बहना। अब हमें इनके लिए शब्द ढूंढना है। To fall in small drops, छोटे छोटे, अ, बूंदों में गिरना, अभी हमने देखा ड्रिपिंग, तो यहाँ हो जाएगा ड्रिपिंग, ये हो जाएगा A. To make a sound by hitting a surface repeatedly, एक ही जगह बार बार बजाना, है ना, एक साउंड निकालना, तो ये तो खैर ड्रिप हो गया, ये ड्रम हो जाएगा। ड्रम की आवाज़ निकालना, ड्रम की आवाज़ कैसे निकलती है, एक ही जगह पे हम बहुत सारी बार बजाते रहते हैं तो वो ड्रमिंग आवाज़ हो जाती है। To move quickly through the air making soft sound, through the air मतलब हवा तो चारों ओर रहती ही है, आप जब बहुत ही तेज़ चलते हैं, एकदम तेज़ तेज़ चलते हैं और आपके हाथों की भी बहुत तेज़ तेज़ आवाज़ आती है स्विश स्विश करके, तो वो क्या हो जाता है, जैसे कि हमने बोला स्विश आवाज़ आती है तो वो स्विश ही होता है। Harsh sound made by birds, अब अगर वो चहचहाने की आवाज़ होती या कूकने की आवाज़ होती तो वो अलग बात थी, पर ये जो कौ साउंड होता है ये कौए या कुछ ऐसे पक्षियों द्वारा, अ, निकाला जाता है जो बहुत ज़्यादा ही गुस्से वाले, अग्रेसिव है ना, वैसे पक्षी रहते हैं, तो ये हो जाएगा पक्षियों द्वारा निकाले जाने वाली बुरी आवाज़, रफ कर्कश आवाज़ जो होती है वो कौ होती है। Ringing sound of a bell, breaking glass etcetera, मतलब कि कांच के टूटने की आवाज़ या फिर घंटी के बजने की आवाज़ क्या होती है, टिंकल होती है। तो ये हो गए हमने डिस्क्रिप्शन, हमने उनकी वर्ड्स दिए हुए हैं और नीचे मीनिंग दी हुई थी, हमको उनके अर्थ से उनके शब्दों को जोड़ना था। तो इनके आंसर्स हमारे पास लिखे हुए हैं, देख लेते हैं। छोटी छोटी बूंदों में गिरना ड्रिपिंग वाटर, एक साथ एक बहुत देर तक बजाना ड्रम, हवा में तेज तेज चलना स्विश, पक्षियों द्वारा कर्कश आवाज़ निकाली जाए तो उसे हम कौ कहते हैं, और घंटी की बजने की आवाज़ ऐसे रिंग, रिंगिंग जो आवाज़ होती है वो क्या होती है, टिंकल। अब हमें इन्हीं शब्दों का सही, अब ये आवाज़ जो है ये इसके साथ साथ क्या हो जाता है, ड्र-, अ, वर्ब भी हो जाता है, क्योंकि एक क्रिया हो रही है जिससे आवाज़ निकल रही है, तो हमें उसका यहाँ पे सही फॉर्म इस्तेमाल करके लिखना है। तो Ramesh dash on his desk in impatience, हमें याद रखिएगा इन्हीं शब्दों का इस्तेमाल करना है, यही पांच शब्दों का इस्तेमाल करना है। तो रमेश ने क्या किया, इम्पेशंस मतलब उसके अंदर बिल्कुल भी धैर्य नहीं था और वो डेस्क को ठोक रहा था, तो वो क्या करेगा? ड्रम करेगा, तो हम यहाँ कहेंगे ड्रम्ड। उसने ऐसे डेस्क को ठोका, धैर्य नहीं था उसमें बिल्कुल भी, इस वजह से। Rain water dash from the umbrella all over the carpet. छतरी के ऊपर से बारिश का पानी बूंद बूंद गिर के कारपेट पर आ गया, तो क्या बोलेंगे? ड्रिप्ड। बारिश का पानी रिस गया। The pony dash his tail, उसने क्या किया? हिलाई, पूंछ हिलाई। तो हमारे पास कौन कौन से शब्द बचे हैं? स्विश बता बचा हुआ है, कौ बचा हुआ है, तो यहाँ पर टिंकल बचा हुआ है। तो पोनी क्या होता है? छोटा सा घोड़ा, मतलब घोड़े के बच्चे की तरह होता है, तो उसकी पूंछ हिलाने में कौ की आवाज़ तो आएगी नहीं, ना ही टिंकल की आवाज़ आएगी, तो क्या आएगी यहाँ पर? स्विश्ड। उसने अपनी पूंछ हिलाई, जिसकी वजह से पूंछ को हिलाने की कोई आवाज़ नहीं होती है, उससे हिलाने से सिर्फ हवा लगती है, तो बस वही स्विश्ड है। फिर है the dash of breaking glass woke me up. तो ग्लास के टूटने की आवाज़ क्या होती है? द टिंकल, मतलब ग्लास के टूटने की जो आवाज़ थी, टिंकल की जो आवाज़ थी, उसकी वजह से मेरी नींद खुल गई। The dash of the raven disturbed the child sleep. Raven यहाँ पर एक पक्षी है जो कि बहुत ज़्यादा ही गुस्सैल होता है, तो वो क्या करता है? द कॉइंग ऑफ रेवन, उस रेवन की कौ कौ करने की आवाज़ से बच्चे की जो नींद है वो डिस्टर्ब हो गई, ख़राब हो गई। तो हमने देख लिया कि यहाँ पर किस प्रकार शब्द आएंगे। Drummed on his desk in impatience, rain water dripped from the umbrella all over the carpet, the pony was swishing in his sorry swishing its tail, कि वो अपनी पूंछ को हिला रहा था। The tinkle of breaking glass woke me up and the caw of the raven disturbed the child's sleep. बच्चे की नींद को उस रेवन की कौ कौ ने खराब कर दिया। तो इस तरीके से हमने इन सारी आवाज़ों को सही जगह पर इस्तेमाल कर लिया है। अब आता है एक अलग प्रकार का शब्दों का इस्तेमाल। ये एक फ्रेज होता है जिसमें इनफ का इस्तेमाल होता है। इनफ का कैसे इस्तेमाल होता है? जैसे कि आपको एग्जाम्पल में दिया है, and sure enough I received a cheque in the mail. पहले तो ये लाइन कब कही गई थी? जब छुछुंदर की बात हो रही थी कि दादी ने कहा था कि उनसे भाग्य आता है, वो पैसा लाती हैं, और उन्होंने कहा sure enough I received a cheque in the mail. और हाँ, मतलब इतनी पक्की बात है, इनफ का मतलब वैसे तो होता है काफ़ी, ठीक है, कि कोई चीज़ काफ़ी है, सब कुछ चीज़ इनफ है, इनफ हुआ, बस बहुत हुआ, काफ़ी हुआ, ये होता है। और श्योर जब हम उसके आगे जोड़ देंगे तो मतलब उस श्योर होने की काफ़ी पॉसिबिलिटी है, है ना। तो कहते हैं कि हाँ बिल्कुल सही बात कही थी, क्योंकि फिर मुझे शाम में एक मेल आया जिसमें मुझे चेक भेजा हुआ था। तो अब यहाँ पर हम पहले सबके मतलब समझेंगे, सबके मतलब क्या होते हैं, और उसके बाद उनको सेंटेंसेस में उनका हम इस्तेमाल करेंगे। जैसे श्योर इनफ तो आपने देख ही लिया है, कलरफुल इनफ मतलब काफ़ी रंग बिरंगा, जैसे आ, हम कहें कि जो जोकर की ड्रेस होती है इज़ कलरफुल इनफ, है ना, कि वो काफ़ी रंग बिरंगी होती है। सीरियस इनफ, जो काफ़ी सीरियस था, कोई व्यक्ति काफ़ी सीरियस था, उसकी बात काफ़ी सीरियस थी, ठीक है, ही वॉज सीरियस इनफ, कि वो इतना ज़्यादा सीरियस था। काइंड इनफ, काफ़ी दयालु होना। बिग इनफ, काफ़ी मतलब बहुत बड़ा होना, कि ऐसा कह सकते हैं बिग इनफ का मतलब कि वो काफ़ी बड़ा था। इसका मतलब ये नहीं कि काफ़ी है, वो बड़ा होना इतना काफ़ी है, नहीं, वो काफ़ी बड़ा था। यहाँ कोई लिमिटेशन सेट नहीं हो रही है, वो ये बता रहे हैं कि उम्मीद से ज़्यादा, मतलब वो ठीक था, एक सही मात्रा में वो चीज़ थी। फेयर इनफ, चलो ठीक है, यहाँ फेयर इनफ का मतलब गोरा होना नहीं है कि वो काफ़ी गोरा था। फेयर इनफ का मतलब यहाँ होता है कि चलो ठीक है, अगर ऐसी बात है तो फिर ठीक है। जैसे मैं बोलूँ कि हम दो बच्चे लड़ाई कर रहे हैं आपस में कि मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे मुझे ये खिलौना चाहिए, मुझे खिलौना चाहिए, तो वो लोग लड़ रहे हैं कि नहीं मुझे दोनों ही खिलौने चाहिए। तो मम्मी आके सुलह कराएंगी कि बेटा ये वाला थोड़ी देर तुम खेलो और ये वाला थोड़ी देर तुम खेलो, और फिर जब एक एक घंटे दोनों खेल लोगे तो ये वाला आप उसको दे देना और ये वाला आप उसको दे देना। इस तरीके से आपने सुलह करा दी तो वो बच्चे क्या सोचेंगे इस चीज़ को, फेयर इनफ, कि एक घंटे एक एक घंटे हम इन खिलौनों से खेल लेंगे, कि वो चीज़ जस्ट है, न्याय हो गया है वहाँ पर, वो वाला फेयर इनफ। ब्रेव इनफ, कि वो इतना बहादुर था, वो काफ़ी बहादुर था कि उसने ये काम किया, he was brave enough to do it, वो ये करने के काफ़ी लायक, काफ़ी ब्रेव था। फूलिश इनफ, इतना बेवकूफ़ कि वो काफ़ी बेवकूफ़ था कि वो इससे ऐसी गलती हो। एंशियस इनफ, परेशान, उतना काफ़ी परेशान है ना, he is anxious enough to do a mistake, वो इतना परेशान था कि वो गलती कर सकता था। तो इस प्रकार से हम उसके मतलब को अलग तरीके से इस्तेमाल करते हैं। भले ही इनफ का मतलब काफ़ी होता है और उसके आगे शब्द जोड़ दे तो उसका मतलब हो जाता है कि इतना काफ़ी रंग बिरंगा, काफ़ी बड़ा, काफ़ी बेवकूफ़, लेकिन उनके मतलब भी चेंज हो जाते हैं जब हम उनको वाक्यों में इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या होगा। I saw thick black clouds in the sky and dash it soon started raining heavily. मैंने आसमान, दो डैश का मतलब ये दो शब्द हैं, ये दो पूरे पूरे नहीं आएंगे। कलरफुल इनफ है जैसे, श्योर इनफ है जैसे, तो यहाँ पर ऐसा श्योर इनफ या कलरफुल इनफ ऐसा आ जाएगा। तो वो कहते हैं कि मैंने आसमान में काले बादल देखे एंड और सही में थोड़ी देर बाद बारिश शुरू हो गई। तो यहाँ हो जाएगा श्योर इनफ, ठीक है, कि और सही में थोड़े टाइम बाद बारिश शुरू हो गई। तो ये मतलब ये जो बात थी वो काफ़ी सही थी।
The blue umbrella was dash for the brother and sister, मतलब उनके लिए काफ़ी था। तो कितना काफ़ी था इनमें से देखिए, क्या वो दयालु था या वो बहादुर था या वो बेवकूफ़ था या वो न्याय देने वाला था, सीरियस था? नहीं, वो बिग इनफ था, इतना बड़ा था कि वो दोनों भाई बहनों को ढांक ले। It was big enough. और पता है क्या होता है, हमें कई बार शब्दों के मतलब सीधे सीधे तरीके से समझ में नहीं आते हैं, पर जब हम उनका वाक्यों में इस्तेमाल करते हैं तब उनका अर्थ और ज़्यादा क्लियर हो जाता है और ज़्यादा समझ में आ जाता है। तो यहाँ पर जैसे बिग इनफ आ गया, तो अब आपको बिग इनफ का अर्थ ज़्यादा बेहतर समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर कैसे कि वो उनके लिए पर्याप्त मात्रा में बड़ा था। ये बिल्कुल सही शब्द जो आया है अभी, पर्याप्त मात्रा में किसी चीज़ का होना। जैसे यहाँ पे श्योरिटी का है ना, बात की पक, बात का पक्का होना पर्याप्त मात्रा में था, तो इसलिए वो बारिश होने लग गई। छाता जो था वो पर्याप्त मात्रा में भाई बहन के लिए बड़ा था, तो यहाँ पे बिग इनफ आ गया। आगे देखेंगे द बटरफ्लाइज वर, अब तितलियों से क्या समझ में आता है, रंग, तो colourful enough to get noticed, उन पर ध्यान चला जाए इस, इसलिए वो पर्याप्त मात्रा में रंग से भरी हुई थी। The lady was dash to chase the leopard. अब किसी लेडी की किसी तेंदुए से लड़ाई हो रही है तो उसको तो बहादुरी कहेंगे, तो वो कैसी थी, वो पर्याप्त मात्रा में ब्रेव थी, वो पर्याप्त मात्रा में बहादुर थी, जो कि उन्होंने उस तेंदुए से लड़ाई कर ली, तो वो ब्रेव इनफ थी। ठीक है, the boy was dash to call out to his sister. अब यहाँ पर क्या आएगा, हम ज़रा पीछे जाके देख लेते हैं कि हमारे पास कौन-कौन से वर्ड्स बचे हुए हैं। तो वो क्या था, एंशियस इनफ, वो परेशान था उस चीज़ को लेके, है ना, बचाने के लिए, मतलब परेशान था तो एंशियस इनफ कि वो परेशान था, इतना परेशान था कि वो अपनी बहन को पुकार रहा था। The man was dash to offer help. अब हम किसी की मदद करते हैं तो हम क्या करते हैं, दयालु होते हैं, इसलिए तो मदद करते हैं, वरना अगर हम इतने दयालु नहीं होंगे, दिल के अच्छे नहीं होंगे, तो हम किसी की मदद कैसे करेंगे। इसलिए वो काइंड इनफ, वो पर्याप्त मात्रा में दयालु थे, तभी तो उन्होंने मदद की। द विक्टिम्स इंजरी वॉज क्या थी, सीरियस होगी जब किसी इंजरी की बात हो रही है, तो जो उसकी चोट थी वो पर्याप्त मात्रा में सीरियस थी for him to get admitted in the hospital. अगर वो पर्याप्त मात्रा में सीरियस नहीं होती तो वो हॉस्पिटल से बस पट्टी करा के घर वापस आ जाते, लेकिन वहाँ एडमिट होने के लिए उसकी जो इंजरी थी वो काफ़ी सीरियस थी, इसलिए उनको एडमिट कराया गया। इसके बाद आता है दैट पर्सन वॉज कैसा, foolish enough to repeat the same mistake again. अगर हम उसी गलती को वापस दोहरा रहे हैं तो हम क्या हैं, फूलिश ही तो हैं, है ना, foolish enough to repeat the same mistake again. आप पर्याप्त मात्रा में बेवकूफ़ हैं जो आप उस गलती को फिर से दोहरा रहे हैं। फिर आता है he told me he was sorry and he would compensate for the loss. I said, क्या अब बचना के जो बचा है वो तो इस्तेमाल यहाँ होगा ही, लेकिन हम अर्थ को कैसे समझेंगे कि उस व्यक्ति ने मुझसे पहले तो सॉरी कहा, ठीक है, उसके बाद में उसने कहा कि मैं तुम्हारा जो लॉस हुआ है, तुम्हारा जो घाटा हुआ है, उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ। तो उनने कहा ठीक है, अगर ये बात है तो ठीक है, मतलब यहाँ पर न्याय होता हुआ दिख रहा है, फेयर इनफ, अगर ऐसी बात है तो ठीक है। तो इस प्रकार से हमने जब इस्तेमाल किया सारे शब्दों को, सारे फ्रेजेस को, तो हमें समझ में आया कि किसका कहाँ, किस प्रकार, किस अर्थ के साथ इस्तेमाल होना है। ठीक, ब्लैक क्लाउड्स देखे तो ये जो इन्फॉर्मेशन थी काले बादल दिखने के, वो पर्याप्त मात्रा में सही थी और इसलिए श्योर इनफ की थोड़ी देर बाद बारिश होने लग गई। ब्लू अम्ब्रेला दोनों भाई बहनों को ढाकने के लिए पर्याप्त मात्रा में बड़ा था, तो it was big enough. Butterflies are इतनी रंग बिरंगी थी कि वो उन पर ध्यान चला जाए, तो they were colourful enough. The lady was, वो कैसी थी, एक तेंदुए से लड़ने के लिए ब्रेवरी होना चाहिए, बहादुरी होना चाहिए, तो वो इतनी बहादुर थी कि वो उस तेंदुए से लड़ गई, तो ब्रेव इनफ। बॉय इतना एंशियस था, इतना परेशान और इतना उत्सुक था अपनी बहन। एंशियस का मतलब सिर्फ परेशान नहीं होना होता, किसी भी प्रकार का एक उत्साह होना, किसी भी प्रकार की एक जल्दी होना हमारे अंदर, या तो वो दुख दुखी होना हो सकता है, परेशान होना हो सकता है, डर के मारे एंशियस होना हो सकता है, खुशी के मारे एंशियस होना हो सकता है कि वो अपनी बहन को बुला रहा था और उसे, उसे आवाज़ लगा रहा था। The man was kind enough to offer help, मदद करने के लिए वो पर्याप्त मात्रा में उनके अंदर दया थी, इसलिए उन्होंने मदद करी, तो ही वॉज काइंड इनफ। उस विक्टिम की जो इंजरी थी, जो चोट थी, वो अस्पताल में भर्ती होने के लायक सीरियस थी, इतनी सीरियस थी कि वो भर्ती हो सके अस्पताल में, तो it was serious enough. The person, that person was dash to repeat the same mistake again. अगर आप उसी गलती को फिर से दोहरा रहे हैं तो आप क्या हैं, फूलिश हैं। और आप इतने फूलिश तो हैं ही कि उसको फिर से दोहरा रहे हैं। गलती करना तो ठीक है, एक बेवकूफ़ी या अनजाने में हो गई, लेकिन अगर आप उसे फिर से दोहरा रहे हैं तो आप काफ़ी हद तक बेवकूफ़ी कर रहे हैं, तो ये foolish enough. He told me that he was sorry, पहले उनने सॉरी कहा, and he would compensate for the loss, और वो उस घाटे के लिए पश्चाताप करना या कुछ भी करने के लिए तैयार हैं, तो हमने कहा I said fair enough, अगर ऐसी बात है तो ठीक है। और I said के बाद इसको यहाँ इसलिए ऐसा नहीं है कि आप हर जगह फेयर इनफ में वो लगा दें कॉमा ऊपर, लेकिन यहाँ इसलिए है क्योंकि एक डायलॉग है। I said के बाद कॉमा लगा है, मैंने कहा, और जो चीज़ कही हुई है वो कोटेशंस में लिखी हुई है, इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि फेयर इनफ को ऐसे कोट्स में नहीं लिखना है, वो यहाँ इसलिए एक डायलॉग की तरह आया है, इसलिए उसने यहाँ पर फेयर इनफ में लगाया हुआ है। तो ये थे हमारे NCERT के सोल्यूशंस, जिसके साथ हमारी यूनिट 8 का ये जो चैप्टर है a short monsoon diary Ruskin Bond के द्वारा रचित, वो खत्म होता है। अगले वीडियो में हम इसी यूनिट की पोम को देखेंगे, ग्रास हॉपर और क्रिकेट के बारे में जो पोम है उसको पढ़ेंगे। उसके लिए आपको जाना पड़ेगा मैग्नेट ब्रेन्स की वेबसाइट पर, क्योंकि वहाँ पर आपको वो है इंडिया का नंबर 100% फ्री ऑनलाइन एजुकेशन देने वाला प्लेटफॉर्म, और वहाँ पर आपको हर क्वेश्चन का आंसर मिलेगा। तो आप जाएंगे वेबसाइट पर, टाइप करें मैग्नेट ब्रेन्स डॉट कॉम, वहाँ पर अपना कोर्स सिलेक्ट करें जो कि है CBSE Hindi medium, और अपनी क्लास, आपकी क्लास है class 8th। हम पढ़ रहे हैं अंग्रेजी English main course book Honeydew के चैप्टर्स। तो आप वहाँ पर जाएंगे, उसके आइकन पर Click करेंगे और आपके पास पूरी लिस्ट खुल जाएगी जिसमें सारी यूनिट और उस यूनिट के नीचे दिए हुए टॉपिक्स भी हैं। जिस भी टॉपिक का आपको वीडियो देखना है आप उस टॉपिक को ओपन करें, उस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर आखिरी तक देखें ताकि आपकी सारी की सारी डाउट्स क्लियर हो जाएं, और उसके बाद में कोई डाउट बचती है तो उसे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अब क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स पर आपको 100% फ्री एजुकेशन मिल रहा है ऑनलाइन 6 से 12 स्टैंडर्ड तक के बच्चों के लिए, और वो भी सारे स्टेट बोर्ड्स के हिसाब से, तो इस वीडियो को लाइक करना तो बनता ही है। आगे के वीडियोस की अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों से इन वीडियोस को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.